हेलो my dear friends, एक बार फिर से आप सभी का ट्रिपल फाइव शक्ति चैनल में स्वागत है। आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम इस बारे में बात करेंगे कि क्या Twinflame जर्नी में अपने Twinflame के अलावा भी किसी से अट्रैक्शन हो सकता है या होता है। ज़्यादातर तो आप सुनते होंगे कि डीएम थर्ड पार्टी सिचुएशन में रहते हैं, डीएम भी आपके Twinflame ही हुए, या बहुत बार इनर वर्क करते करते डी डीएफ ही इस स्टेज तक पहुंच जाती है, उनकी लाइफ में कोई सोलमेट आता है या कोई कार्मिक आता है, बीच में आ जाता है और उसकी तरफ अट्रैक्शन फील होने लगता है, या फिर आप किसी बाद में ऐसे पर्सन से मिले जिनसे आपका कोई सोल कॉन्ट्रैक्ट है, उनसे अगर कोई अट्रैक्शन हो रहा है, या अननेसेसरी आपको किसी से भी अगर अट्रैक्शन होना शुरू हो गया, किस वजह से होता है, इस चीज़ पे हम बात करेंगे। कई लोगों को तो ये बड़ा असंभव सा लगता होगा, या कई लोगों को ये लगता होगा कि नहीं ये तो होता ही नहीं है, हम अपने ट्विन के अलावा और किसी और से अट्रैक्ट हो ही नहीं सकते हैं। तो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने बहुत सारे लोगों से बात करी है तो मुझे डेफिनेटली पता है कि किसी किसी के साथ या कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है। कुछ इंपॉर्टेंट रीज़न ही होता है, कोई सोल कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है या कोई कार्मिक हो सकता है या कोई सोलमेट हो सकता है जो किसी इंपॉर्टेंट लर्निंग या रीज़न की वजह से आया है। लेकिन इस कंडीशन में कई लोगों को ये शक होने लगता है कि हम Twinflame जर्नी में हैं भी या नहीं, या फिर ये ऐसा कैसे हो सकता है, हमने तो आज तक यही सुना था कि Twinflame को किसी और से अट्रैक्शन हो ही नहीं सकता, तो ऐसा क्यों हो रहा है। तो आज इस बारे में इस वीडियो में बात करी जाएगी। हाँ, हो सकता है कि वो प्यार उस लेवल का ना हो, या अगर आप बाद में पहले फॉल्स ट्विन से डील कर रहे थे, बाद में किसी रियल ट्विन से मिले, तो उससे अट्रैक्शन आपका ज़्यादा होगा, उससे अट्रैक्शन आपका उसी लेवल का होगा जैसा आपके Twinflame या जैसा आप इसके साथ फील करते थे पहले पर्सन के साथ, या मे भी हो सकता है उससे भी ज़्यादा अट्रैक्शन हो, लेकिन होता है अट्रैक्शन। इस जर्नी में अगर मैं यस और नो में जवाब दूं कि क्या ये पॉसिबल है, तो हाँ जी, ये पॉसिबल होता है। अगर आप ये चीज़ नहीं जान रहे होते हैं तो आप काफ़ी ज़्यादा घबरा जाते हैं जब ऐसी सिचुएशन में आप आते हैं। कुछ लोगों को तो समझ ही नहीं आता है कि ऐसा क्यों हो रहा है, और कुछ लोगों को डाउट होने लगता है कि ये मेरा ट्विन था या ये पर्सन मेरा ट्विन है। तो चलिए आज इसी बारे में हम थोड़ा सा डीप एनालिसिस करेंगे और इन सब के रीज़न्स को जानेंगे कि ये किस वजह से होता है। इसके पहले मैं आपको थोड़ा सा एक और इन्फॉर्मेशन याद दिला दूं अपने क्लासेस के बारे में कि मेरा रेगुलर यानी डेली इनर वर्क का जो क्लास है उसका नया बैच कल से स्टार्ट हो रहा है मॉर्निंग पाँच बजे से। जो लोग भी इंटरेस्टेड हों वो कम्युनिटी पोस्ट में मेरा पोस्ट चेक कर लें जो मैंने कल ही शेयर किया था, उसमें क्या-क्या फिफ्टीन डेज़ में क्या-क्या मेडिटेशंस कराए जाएंगे वो सारी डिटेल्स दी हुई है। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हों वो हमें नेक्स्ट फिफ्टीन डेज़ के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। सारी डिटेल्स आपको कम्युनिटी पोस्ट पे मिल जाएंगी कल वाले और कल मंडे मॉर्निंग से क्लास स्टार्ट हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, मैं जानती हूँ सबको इनर वर्क क्लासेस की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन हाँ कुछ ऐसे लोग भी हैं जो बड़ा ही डेडिकेटली इनर वर्क करते हैं, कुछ भी छोड़ना नहीं चाहते हैं। कुछ लोग बैच स्टार्ट होने के बीच में आते हैं और मुझसे कह के जाते हैं कि मैम नया बैच स्टार्ट होगा तो बताना। तो बस मेरा काम है ना इन्फॉर्मेशन पहुँचाना, इसलिए मैं बार बार शेयर करती हूँ ताकि सब तक इन्फॉर्मेशन पहुँच जाए, बाद में कोई ये ना कहे कि मुझे पता नहीं चला, है ना। तो चलिए ठीक है, बस इतना ही कहना था। तो चलिए अब आज आ जाते हैं आज के टॉपिक पे। तो टॉपिक ये था कि TwinFlame जर्नी में ट्विन फ्लेम्स के साथ ऐसा क्यों होता है कि उनके TwinFlame के अलावा भी लोग आ जाते हैं उनकी लाइफ में, या किसी और से भी उनको अट्रैक्शन होता है, उन्हें अट्रैक्शन होता है या उनके डीएम को अट्रैक्शन हो सकता है, वो खुद थर्ड पार्टी में कभी-कभी चले जाते हैं या उनके डीएम भी थर्ड पार्टी सिचुएशन में होते हैं। ऐसा क्यों होता है? हम यहाँ डीएम डीएफ का अलग से नहीं करेंगे, सिर्फ ट्विन फ्लेम्स की लाइफ में अगर कोई पर्सन आ रहा है, वो किस रीज़न से आ रहा है। अगर आप TwinFlame जर्नी में आ गए और आप इनर वर्क कर रहे हैं और कोई पर्सन थर्ड पार्टी आपके डीएम की लाइफ में या आपकी लाइफ में आ रहा है, तो वो किस रीज़न से होता है। तो सबसे पहला पॉइंट तो ये आप नोट कर लीजिए कि TwinFlame जर्नी में अगर आप हैं और इनर वर्क कर रहे हैं तो कोई भी पर्सन अगर आपकी लाइफ में आ रहा है और आपको उससे स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन भी हो रहा है या आपके डीएम को स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन भी उससे है, तो ऐसा पर्सन अननेसेसरी तो नहीं आया है आपकी या उनकी लाइफ में। बहुत ही बड़ा पर्पज़ है या कुछ लर्निंग है या कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट कर्मा या कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ लेसन जुड़ा हुआ है उसके साथ में लर्न करने के लिए, इसीलिए वो पर्सन आया है, इसीलिए अट्रैक्शन हो रही है। जिन लोगों को ये पता नहीं होता कि ये किस रीज़न की वजह से ये पर्सन आया है, वो हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि TwinFlame कौन है, TwinFlame कौन है, ये पर्सन है या वो पर्सन है। इसलिए कम से कम आपको इतना पता होना चाहिए कि ट्विन के अलावा भी लोग आ सकते हैं, उनको कैसे let go करना है, उनसे कैसे लेसन लेना है और कैसे रिलीज़ करना है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और इन सारी भीड़ में या ऐसी सिचुएशन में अगर आप फंस जाएं तो कैसे अपने ट्विन को फ्लेम को पहचानना है, ये भी आपको क्लियर पता होना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले ये जान लें कि किसी से भी अट्रैक्शन हो रहा है या कोई भी आया है तो वो अननेसेसरी तो नहीं आया है, कुछ तो है जो रिलीज़ करना है, कुछ तो है जो लेसन लर्न करना है। अब ज़रूरी नहीं है कि वो TwinFlame ही हो, वो सोलमेट हो सकता है, कोई कार्मिक भी हो सकता है। या मे बी अगर आप अपनी जर्नी में कहीं कोई मिस्टेक कर रहे होते हैं, अपने TwinFlame को समझने में कुछ मिस्टेक कर रहे होते हैं, तो आपको आपकी लाइफ में, आपकी TwinFlame जर्नी में कुछ और पर्सन को लेके आया जा, जाया जाता है, या आपके सोलमेट को या किसी कार्मिक को ले आया जाता है और उनसे आपको ट्रिगर मिलता है, आप उनसे कुछ सीखते हैं और फिर अपने TwinFlame को समझने में आपको हेल्प मिलती है। तो दूसरा एक रीज़न ये भी होता है।
एक रीज़न ऐसे पर्सन के आपकी लाइफ में आने का ये भी होता है कि आप फॉल्स Twinflame के साथ थे अभी तक और आप किसी कार्मिक बॉन्ड की वजह से, किसी स्ट्रॉन्ग कर्मा की वजह से किसी फॉल्स ट्विन के साथ थे जिसके साथ आपको बहुत सारी सफरिंग झेलनी पड़ी और अब जब आपने अपनी वाइब्रेशन रेस कर ली है तो आपकी लाइफ में आपका कोई बेटर वन जो आपका Twinflame है, जो आपका बिल्कुल ब्लूप्रिंट है, जो बिल्कुल आपके जैसा है, वो आपकी लाइफ में आता है। और आपको सेम उसके साथ Twinflame जैसी ही सिंक्रोनिसिटीज़, Twinflame जैसा ही अट्रैक्शन, एक Twinflame जैसा ही सारे साइन सिंक्रोनिसिटीज़ होते हैं, सारी टेलीपैथी वगैरह सब आपको आपकी Twinflame जैसी ही होती है। इस सिचुएशन में भी आप काफ़ी कंफ्यूज हो रहे होते हैं, लेकिन इस सिचुएशन में भी आपको इनर वर्क ही करना होता है। आप थोड़ा सा और इनर वर्क करेंगे और अपने आप ही धीरे धीरे आपको क्लियर हो जाएगा इस पर्सन के साथ भी कि आपका क्या रिलेशन है, या कौन आपका फॉल्स ट्विन था और कौन आपका ट्रू Twinflame था या है, वो आपको इनर वर्क से ही क्लियर हो जाता है। अब एक ये भी चीज़ जान लीजिए कि आपके डीएम जो थर्ड पार्टी सिचुएशन में रहते हैं वो किस रीज़न की वजह से रहते हैं। बहुत एक्सप्लेन तो नहीं करूँगी मैं, बस थोड़ा सा ही आपको बताऊँगी यहाँ पे कि थर्ड पार्टी सिचुएशन में डीएम रहते हैं। पहला तो रीज़न कि सेपरेशन क्रिएट करना है और इसका रीज़न कुछ भी हो सकता है, गॉड इस रीज़न कुछ भी रख सकते हैं बीच में, और ये सारे रीज़न्स इल्यूजन्स होते हैं सिर्फ आपको दिखाने भर के लिए, क्योंकि जो मेन लर्निंग आपको देनी है वो लर्निंग आप सीखें, इसलिए ऐसा माया जाल, ऐसा इल्यूज़न क्रिएट करा जाता है और आप उस चीज़ को जीते हैं, उस चीज़ को एक्सपीरियंस करते हैं और आपके बहुत सारे इश्यूज़ आते हैं सरफेस पे और आप उसको रिलीज़ करते हैं। Twinflame जर्नी जो टिकी हुई है ना, जो Twinflame जर्नी का बेसिक अगर हम कह लें तो एक लव जो होता है ना, लव, अनकंडीशनल लव या फिर एक ट्रू लव, इसी के बेस पे हम पूरा इनर वर्क करते हैं, इसी के बेस पे हमको इतना पुश मिलता है इनर वर्क करने के लिए। अगर प्यार ही नहीं हो बीच में तो हम इनर वर्क नहीं करेंगे या हमको इतना पुश नहीं मिलेगा कि हम इतना डेडिकेटली इनर वर्क कर सकें। तो Twinflame का मकसद एक तो होता है कि हायर जो लेवल का लव है उस चीज़ को एक्सपीरियंस करना, हायर लेवल का जो अनकंडीशनल लव है उसको सीखना, और हायर लेवल की स्पिरिचुअलिटी बहुत ही आसानी से वहाँ तक पहुँच जाना। मतलब इतनी हायर लेवल की स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस करते हैं Twinflame, इतने हायर लेवल तक पहुँचते हैं Twinflame, जो जो नॉर्मल इंसान साधना करने में इतना मेहनत करेगा और तब यहाँ तक पहुँचेगा, Twinflame बड़ी ही ईजिली इतना उनको पुश फील होता है इनर वर्क करने के प्रति कि वो बहुत ही आसानी से जल्दी जल्दी सारा कुछ सीख लेते हैं, बहुत ही आसानी से डेडिकेटली सारा इनर वर्क कर लेते हैं। एक आम इंसान जो है ना वो डेली इतना रेगुलर इनर वर्क नहीं कर पाएगा क्योंकि उसको उतना पुश नहीं मिलेगा, उसके पास कोई ऐसा रीज़न नहीं है कि वो इतना इनर वर्क करे या इतना स्पिरिचुअल साधना करे। उसके लिए उसको पाँच छः साल कभी इधर गुरु कभी उधर गुरु, कभी ये क्लास ज्वाइन करना कभी वो, ऐसे कभी पहाड़ों पे भटकना, ऐसा करेगा वो तब जाके काफ़ी एक दो साल तीन साल बाद उसको एक्सपीरियंसेस होना शुरू होंगे। मतलब तीन साल कह रही हूँ, तीन चार पाँच साल बाद थोड़ा थोड़ा एक्सपीरियंसेस होना शुरू होते हैं। लेकिन Twinflame जर्नी का जो स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस है ना, स्पिरिचुअलिटी में ग्रोथ है ना, इतना फास्ट होता है कि क्या ही बताऊँ। ये सारे चीज़ें तो आप खुद ही एक्सपीरियंस करके देख ही सकते हैं। तो मैंने बताया कि पर्पस और सबसे हाईएस्ट पर्पस क्या होता है ट्विन फ्लेम्स का, लव के बेसिस पे उनको ये जर्नी मिली है ना, तो सबसे बड़ा चीज़ होता है अनकंडीशनल लव करना, अनकंडीशनल लव सीखना, और दूसरा स्पिरिचुअल ग्रोथ अपनी करना और बहुत ही फास्ट वे से अपना स्पिरिचुअल ग्रोथ करना। ठीक है, तो जब हम अनकंडीशनल लव सीखने निकलते हैं तो अनकंडीशनल लव के लिए हमको बहुत सारे एक्सपीरियंसेस कराए जाते हैं। अनकंडीशनल लव क्या हम उसके पास रह के सीख सकते हैं? अनकंडीशनल लव होता क्या है? अनकंडीशनल लव में हम किसी व्यक्ति से बिना कुछ चाहे जब लव करते हैं, या आपके Twinflame आपसे अलग हो गए या कहीं और चले गए और आप या फिर किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन में है, फिर भी आप उनसे लव कर रहे हैं, क्या ये अनकंडीशनल लव नहीं होता है? ये भी एक पर्पस होता है सीखना, इसको एक्सपीरियंस करना। और इसी वजह से आपकी लाइफ में बार बार आपको ऐसी चुनौतियाँ दी जाती हैं, ऐसी सिचुएशंस में आपको डाला जाता है जहाँ पे आप अनकंडीशनल लव करना सीखें, अनकंडीशनल लव को एक्सपीरियंस करें और इसको सीखें। क्योंकि मैं अगर आपसे कहूँ कि थर्ड पार्टी क्यों होती है, तो थर्ड पार्टी भी इसीलिए होती है क्योंकि वह वो जब होती है तभी आपको रियलाइज़ होता है कि चलो हम उसके साथ उसको कैसे देख सकते हैं, अपने ट्विन को हम किसी और के साथ कैसे देख सकते हैं, या हम उसको किसी और के साथ खुश देख रहे हैं तो हम भी उसको देख के खुश रह पाएँ, ना कि हम जेलसी में मरें या फिर हम नफ़रत करने लगे उससे, या फिर हम कोई रिवेंज ले रहे हैं उससे, या फिर हम उसको कोस रहे हैं। ऐसा कुछ ना करके कैसे हम लव के हाईएस्ट फॉर्म को एक्सपीरियंस कर सकें। ये चीज़ आप सीखते हैं, ये चीज़ ऐसे ही नहीं आ जाएगी आपके। इसके लिए गॉड बार बार आपको ऐसे सिचुएशंस में डालेंगे, ऐसे सिचुएशन आपके अराउंड में लेके आएंगे जिससे कि आपको वो सारी लर्निंग मिले, वो सारे एक्सपीरियंसेस मिले, वो सारी चुनौतियाँ मिले जिससे आप गुजर के निकले बाहर। लेकिन ये सारी चीज़ें भी इल्यूज़न होती हैं, ये सारा चीज़ें जब आप सीख जाते हैं तो अपने आप ही सॉल्व हो जाती है। मतलब अगर हम कह लें कि थर्ड पार्टी सिचुएशन या जो भी है आपकी ज़िंदगी में, यहाँ पे जब आप वो अनकंडीशनल लव या वो लेसन सीख लेंगे, जेलसी वगैरह रिलीज़ कर देंगे, अपने डीएम को कोसेंगे नहीं, खुश उसको रखेंगे या तब भी उसको लव करेंगे, या जो भी है अनकंडीशनल लव का जो भी कंडीशंस होता है वो फुलफिल अगर आप कर लेते हैं, गॉड को ये लगता है कि यस अब आप अनकंडीशनल लव को सीख चुके हैं, तो अपने आप ही थर्ड पार्टी रिलीज़ हो जाएगी, अपने आप ही वो सारी वो जो इल्यूजन्स फैलाया गया था गॉड के थ्रू, वो सिचुएशन जो क्रिएट करी गई थी वो सारी सिचुएशन ख़त्म कर दी जाएगी और आपका रास्ता ईजी बना दिया जाएगा। और ये भी जान लीजिए कि इसमें आप कोई ड्रामा नहीं कर सकते या अपने आप को बार बार ये कह नहीं सकते कि चलो ठीक है मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई प्रॉब्लम आपको है या नहीं, वो आपकी अंतरात्मा जानती है, वो आपकी रियल वाइब्रेशन दिखा देगी। जब आप अंदर से पूरी तरीके से हील हो जाएंगे तभी वो उस वाइब्रेशन में आप आ पाएंगे। हम खुद से और गॉड से झूठ नहीं बोल सकते। बहुत सारे लोग यहाँ कह सकते हैं कि हमें थर्ड पार्टी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन आपको फ़र्क पड़ता है या नहीं, ये आप अपने आप से या फिर गॉड से नहीं छुपा सकते हैं। आपको पूरा लर्निंग कर करके, वो एक्सपीरियंस कर करके उस फॉर्म में आना ही होगा, जो कि एक नेचुरल अनकंडीशनल लव होगा। मतलब आप ड्रामा नहीं करेंगे या बाहर बाहर से सिर्फ ऊपर ऊपर से नहीं बोलेंगे, वो अंदर से आप उसको फील कर पाएंगे। और अगर आप किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं या आप अपने ट्विन के अलावा किसी और से अट्रैक्ट हो रहे हैं, तो आपका कोई स्ट्रॉन्ग कार्मिक बॉन्ड है उसके साथ में, या वो पर्सन आपका सोलमेट है, आपको कुछ लर्निंग देने, कुछ सिखाने आया है, तो अपने ट्विन को छोड़ के वहाँ जाने के बजाय आप उस में क्या लर्निंग है उस चीज़ को ऑब्जर्व कीजिए, उस चीज़ को सीखिए, कॉर्ड कटिंग करिए और उसको let go करिए। वहाँ पे अगर आपको कुछ स्टैंड लेना है अपने लिए तो आप वहाँ पे अपने लिए स्टैंड लीजिए और उस थर्ड पार्टी को रिलीज़ कीजिए। यहाँ पे आपका बेसिक फंक्शन क्या होता है, करना आपको क्या होता है कि डीप में अपने जाना होता है, अपने आप को चेक करना होता है, देखना होता है कि ये जो नया पर्सन आया वो क्या मिरर कर रहा है, उस चीज़ को हील करना होता है, अपने रियल Twinflame को पहचानना होता है, अपने रियल Twinflame को क्लेम करना होता है और जो अननेसेसरी चीज़ें हैं उनको let go करना होता है, फॉरगिवनेस करनी होती है, कॉर्ड कटिंग करके, कर्मा क्लियरिंग करके उस कार्मिक को रिलीज़ करना होता है, या उसके साथ जो भी कर्मा है उसको रिलीज़ करना होता है, या उसके साथ जो भी आपका लेसन है उसको डीप डाउन ऑब्जर्व करके उस लेसन को समझ के उसको रिलीज़ करना होता है, और तभी वो पर्सन आपकी लाइफ से रिलीज़ होगा और तभी आपका रियल Twinflame आपके सामने आ पाएगा या वापस से आप अपने रियल Twinflame से कनेक्ट हो पाएंगे और तभी आपका रीयूनियन भी हो पाएगा। तो कोई भी चीज़ Twinflame जर्नी में अगर आप इनर वर्क करें तो अननेसेसरी नहीं हो रही है, बट आपको ऑब्जर्व ही करना है और रिलीज़ करना है, कंफर्म करना है, ट्विन को क्लेम करके रखना है। ओके फ्रेंड्स, तो मैंने रीज़न भी आपको बता दिया और आपको ऐसी सिचुएशन में क्या करना है ये भी आपको बता दिया। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। और डेली इनर वर्क के कुछ इन्फॉर्मेशंस मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर कर दूंगी, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं और डिटेल में जानने के लिए कम्युनिटी पोस्ट चेक कर सकते हैं। तो okay friends, God bless you all. ओम नमः शिवाय, ओम साई।